हेलो स्टूडेंट, तो आप सब कैसे हैं? I hope कि सब अच्छे होंगे। स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं विज्ञान कक्षा 10वीं के Chemistry portion को, जिसमें हम फर्स्ट चैप्टर से लेकर के फाइव चैप्टर तक के प्रत्येक क्वेश्चन आंसर को विद नोट्स के रिवीजन करेंगे। तो वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि ये बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट चैप्टर से हमारा पहला क्वेश्चन इम्पोर्टेंट बनता है कि मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले साफ क्यों किया जाता है। मैग्नीशियम रिबन क्या होता है? जब इसे खुले में छोड़ दिया जाता है, यानी खुले वातावरण में जैसे हम रख दें तो वातावरण में उपस्थित आर्द्रता और अन्य वायु होती हैं, ये उनके संपर्क में आ जाता है। जैसे ये संपर्क में आता है तो अपने ऊपर मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत जमा लेता है। क्या होता है दोस्तों, जैसे ये खुले वातावरण में रहता है तो इसके साथ वायुमंडल में घुली नमी या आर्द्रता कहते हैं और अन्य वायु इसके संपर्क में आती हैं। संपर्क में आकर के इसके ऊपर मैग्नीशियम, मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत जम जाती है, यानी ऑक्सीजन के संपर्क में आया तो ऑक्साइड बना, यानी मैग्नीशियम के साथ बना तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो ये परत क्या करती है, फिर इस रिबन को जलने में परेशानी देती है, इसको जलने नहीं देती है। अब इस परत को हटाया जाए तभी तो रिबन जलेगा, तो इसके लिए रैगमार्क का यूज किया जाता है। रैगमार्क जिसे पेपर कहते हैं हम, उसे साफ कर देते हैं तो मैग्नीशियम रिबन जलना स्टार्ट हो जाता है। तो हम समीकरण में पढ़ते हैं कि मैग्नीशियम रिबन को जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो क्या बनता है, तो एक श्वेत रंग का चूर्ण यानी राख बनती है, जिसे मैग्नीशियम ऑक्साइड कहते हैं। ये दो रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट दोनों तरफ दिखाई दे रहे हैं, वो बैलेंस करने के लिए रखे गए हैं इसमें। तो दोस्तों यहाँ पर हम मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले साफ क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। जैसा कि दोस्तों हमें पता है, संतुलित मीन्स क्या होता है। संतुलित मीन्स होता है पूरी तरह से भरपूर, यानी जो चीज़ चाहिए वो सारी चीज़ें अवेलेबल हों। तो संतुलित इसमें क्या चीज़ है? रासायनिक समीकरण। अब रासायनिक समीकरण कब संतुलित होगा? जब उसमें सारी चीज़ें उपलब्ध हों, यानी वो बिल्कुल जैसा नियम कहता है उसके अनुसार हो, तो वो समीकरण कैसा होगा? संतुलित होगा। अब इसमें बात कर रहे हैं कि संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहा जाता है। तो संतुलित रासायनिक समीकरण उसे कहा जाता है जिसमें कोई भी तत्व लिया जाए, उनके परमाणुओं की संख्या अभिकारक और उत्पाद दोनों पक्षों में समान होनी चाहिए। ये लेफ्ट हैंड साइड में जो रखे गए हैं वो अभिकारक हैं और जो राइट हैंड साइड में दिखाई दे रहे हैं वो उत्पाद हैं, यानी प्रोडक्ट है वो। तो रिएक्टेंट्स क्या होते हैं? रिएक्टेंट्स वो होते हैं जो किसी भी अभिक्रिया को कराने के लिए लिए जाते हैं, यानी रिएक्टेंट्स या अभिकारक वो पदार्थ होते हैं जो किसी भी क्रिया में भाग लेते हैं, यानी किसी की भी क्रिया को कराने के लिए जो चीज़ ली जाती है। प्रोडक्ट क्या होते हैं? प्रोडक्ट अभिकारकों से जो बनने वाले पदार्थ होते हैं वो उत्पाद या प्रोडक्ट कहलाते हैं। यहाँ पर एरो क्या दर्शा रहा है? एरो ये दर्शा रहा है कि यहाँ पर कोई क्रिया हुई है। तो इसमें संतुलित रासायनिक समीकरण की बात कैसे देखी जा सकती है? जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं हम कि इधर चार हाइड्रोजन हैं, इधर भी हम देख सकते हैं चार हाइड्रोजन हैं और ये दो ऑक्सीजन है, इधर भी दो का इससे मल्टीप्लाई किया तो ये भी चार हो गया, यानी अभिकारक पक्ष और उत्पाद पक्ष दोनों बिल्कुल सेम हैं। अब दोनों समान हैं तो वो रासायनिक समीकरण कैसा होगा? संतुलित रासायनिक समीकरण होगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि संतुलित समीकरण क्यों करना आवश्यक है? जो रासायनिक समीकरण था उसे संतुलित करना क्यों आवश्यक होता है? तो हमें द्रव्यमान संरक्षण के बारे में सबसे पहले पता होना चाहिए कि द्रव्यमान संरक्षण नियम क्या होता है। द्रव्यमान संरक्षण नियम कहता है कि द्रव्यमान को ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। अब कोई चीज़ न बनाई जा नहीं सकती ना नष्ट की जा सकती है तो उसको क्या करना होगा? उसको तो बराबर ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि जो भी अभिकारक पक्ष में लिया जाएगा उसकी समानता हमें उत्पाद पक्ष में भी देखनी है कि दोनों बराबर हैं या नहीं हैं। अब दोनों पक्ष अगर बराबर हैं तो वो समीकरण संतुलित समीकरण है।
हम क्यों करते हैं समीकरण संतुलित? कि जो द्रव्यमान या भार जो कुछ भी लिया जाता है उसको ना तो बना सकते हैं ना अपनी तरफ से नष्ट कर सकते हैं, तो उसको क्या कर सकते हैं हम, सिर्फ परिवर्तित करते हैं, बराबर कर सकते हैं। इसीलिए इसको संतुलित करना आवश्यक है। जैसा कि हम समीकरण में देख सकते हैं, संतुलित किया हुआ समीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना बनता है, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहा जाता है? तो हम सभी को पता है कि हम जब जीवित हैं तो सिर्फ किसकी वजह से, खाने की वजह से, क्योंकि खाना नहीं होगा तो हमारे अंदर एनर्जी नहीं आएगी, एनर्जी नहीं होगी तो हम बीमार पड़ जाएंगे, और बीमार पड़ जाएं तो ऑटोमेटिकली डेथ होना है। तो हमें जीवित रहने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है। किसकी रिक्वायरमेंट होती है? एनर्जी की, ऊर्जा की। और ये ऊर्जा हमें कहाँ से मिलती है? हम जो कुछ भी खाते हैं, भोजन करते हैं वहाँ से। इस भोजन से कैसे मिलती है? तो ये भोजन जो होता है वो श्वसन क्रिया के दौरान क्या होता है, जो अंदर ऑक्सीजन ले जाती है, ये तो सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन हम लेते हैं, तो जो अंदर ऑक्सीजन ले जाती है उसके द्वारा विघटित होता है, टूटता है या अपचयित होता है। तो इस क्रिया के दौरान क्या होता है, ऊर्जा मुक्त होती है। तो जिस क्रिया में ऊर्जा मुक्त होगी वह क्रिया ऊष्माक्षेपी होना ही होना है। जैसा कि हम समीकरण में देख सकते हैं, ग्लूकोज का फॉर्मा दी, फॉर्मूला दिया गया है और ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या हुआ है, अपचयित हुआ है। अब अपचयित हुआ है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में टूटा है और एनर्जी भी रिलीज हुई है। तो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से निकलती है? ग्लूकोज से। ध्यान रखना, ऐसे ही नहीं पढ़ते आए हम कि हम सांस लेते हैं ऑक्सीजन और छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब छोड़ते हैं तो कैसे छूटती है? वो इस दौरान छूटती है जब ऑक्सीजन भोजन को तोड़ती है तब। तो ये क्वेश्चन अपना कंप्लीट हुआ। साथ साथ में इन क्वेश्चनों को कंप्लीट करते रहो, रिवीजन के साथ साथ इसे नोट भी कर लेना अगर हमारे पास लिखा नहीं है तो। लाइव क्लास में क्या हुआ कि नेटवर्क की वजह से वो क्लास ले नहीं पाए, तो हम यहीं पर आपको कंप्लीट करा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना बनता है, अवक्षेपण अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए।
तो अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है, तो मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बता दूं कि अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है। जिस किसी अभिक्रिया में अवक्षेप का निर्माण होता है वो अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है। किसका निर्माण? अवक्षेप का। अवक्षेप का निर्माण होता है वो अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है। अब ये अवक्षेप बनता कैसे है? तो कोई भी दो विलयन लिए, वो कौन कौन से विलयन थे? N A two S O four और B S C L two, यानी सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, ये दोनों विलयन लिए। इनको मिलाने के बाद देखा गया कि एक श्वेत रंग का कठोर पदार्थ बन रहा है और वो कठोर पदार्थ जल में घुल नहीं रहा है, यानी अघुलनशील है। यानी जब घुल नहीं रहा है वो कहाँ बैठेगा? वो तो तली में जाएगा। अब वो तली में बैठ गया, ये तली तली में बैठ जाता है कोई भी पदार्थ, तो उसके लिए ये मार्क आपको नीचे की ओर दिखाई दे रहा है, एरो का निशान नीचे की ओर। अगर ऊपर की ओर दिखाई दे तो समझिए ये गैस ऊपर जा रहा है और नीचे की ओर है तो तली में बैठ रहा है। जैसा कि हमने यहाँ पे लिख भी दिया है कि अवक्षेप। तो जब सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड दोनों विलयनों को मिलाया तो एक श्वेत रंग का कठोर पदार्थ का निर्माण हुआ जिसे बेरियम सल्फेट कहते हैं और जो अघुलनशील होता है। तो समझ गए कि अवक्षेपण क्रिया क्या होती है, जिसमें किसी अवक्षेप का निर्माण होता है। अवक्षेप कब बनता है? दो विलयनों को मिलाने पर एक श्वेत रंग का कठोर पदार्थ बना, जो हमने यहाँ पे विलयन रखे हुए हैं, यानी दोनों हमने बताया, दोनों का सॉल्यूशन लिया, कैसे कराया, इस तरह से अवक्षेप बना। तो ये क्वेश्चन भी अपना बिल्कुल कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो उसका रंग क्यों बदल जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि कॉपर सल्फेट और लोहे के बीच एक ऐसी क्रिया होती है जिसमें दोनों एक दूसरे की जगह चेंज करती हैं। तो आपने अगर पढ़ी हो तो एक दूसरे की जगह चेंज मतलब अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को हटाता है, तो वो विस्थापन अभिक्रिया होती है। तो यहाँ पर भी वही होना है। देखिएगा कि जो लोहे की कील होती है उसको जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डुबो दिया जाता है तो क्या होता है?
जैसे ही लोहा कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया गया, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन कैसे रंग का था? नीले रंग का। डुबोया गया तो वो कॉपर को क्या कर रहा है? हटा रहा है। क्यों? क्योंकि लोहा कॉपर से अधिक क्रियाशील था, कॉपर से अधिक क्रियाशील था। अगर अधिक क्रियाशील है तो कॉपर को तो वहाँ से हटा ही देगा, और हटाया तो अपनी जगह ले ली कॉपर की जगह, तो आयरन के सल्फेट के साथ अपन पहुँच गया तो आयरन सल्फेट बन गया, ये हरे रंग का हो गया। अब पहले था वो नीले रंग का, अब वो कैसा हो गया? हरे रंग का। तो हरे रंग का हो गया, इसीलिए उसका रंग बदल गया। तो समझ गए, कॉपर सल्फेट जब यानी आयरन की जो नेल थी, डिप कील थी, उसको जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप किया, डिप करने के बाद हमने देखा कि जो कॉपर था वो सॉल्यूशन से अलग हो गया। किसने किया? आयरन ने किया। आयरन ने जब अलग कर दिया तो आयरन सल्फेट के साथ जुड़ गया, आयरन सल्फेट बन गया। उस समय जब क्रिया कराई थी तब कॉपर सल्फेट का रंग नीला था और जैसे ही आयरन मिला तो उसका रंग हरा हो गया, इस कारण उसका रंग बदल गया। तो समझ में आया दोस्तों, क्वेश्चन भी अपना कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? तेल वसायुक्त खाद्य पदार्थ तो जानते हैं, ऑयली फूड। तेल और वसायुक्त पदार्थ वायु या ऑक्सीजन के संपर्क में अधिक समय तक रहने से उपचयित हो जाते हैं। उपचयित मतलब ऑक्सीजन या कोई भी वायु इसके साथ क्रिया कर लेती है। अब क्रिया करेगी तो उस समय क्या होता है, ये अपना स्वाद और रंग बदल देते हैं। अपनी भाषा में कह सकती हैं कि वो ख़राब हो जाते हैं, कोई मतलब की नहीं रहती, स्वाद चेंज हो जाता है, कलर चेंज हो जाता है, गंध भी चेंज हो जाती है, मतलब विकृत गंधित हो जाते हैं साइंस की भाषा में। तो ऐसा ना हो, इसके लिए क्या किया जाता है, अक्रिय गैसों का यूज किया जाता है, यानी जो किसी से क्रिया नहीं करते, बहुत कम क्रिया करते हैं। तो नाइट्रोजन भी एक ऐसी क्रिया है, वो सॉरी गैस है, कैसी? अक्रिय गैस, जो क्रिया नहीं करती है। अब क्रिया नहीं करेगी किसी के साथ, यानी जो ऑयली फूड थे उसके साथ क्रिया नहीं करेगी तो वो सिर्फ बने रहेंगे। तो इसीलिए क्या होता है कि आपने देखा हो जो ऑयली फूड होते हैं ना, चिप्स है, नमकीन वगैरह है, इनके पैकेट्स होते हैं, तो उनमें जो नमकीन और को अब पॉप्स वगैरह कह सकती हैं, बहुत कम मात्रा में भरे जाते हैं, लेकिन उसमें गैस उससे दुगनी भर दी जाती है। देखिए वो अपने हवा भरी फूली हुई दिखाई देती है, तो वो नाइट्रोजन ही भरी जाती है। क्यों भरी जाती है? क्योंकि वो शेप बना रहे। अब शेप बना रहेगा तो काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होगा, इसीलिए उसमें नाइट्रोजन भरी जाती है, यानी नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है उसे। चलो इसकी क्रिया को कंप्लीट करते हैं। वो क्रिया कौन सी थी? विकृत गंधता। तो अपना क्वेश्चन है, विकृत गंधता क्या है, इसे रोकते कैसे हैं, कैसे रोका जाए इसे? तो सबसे पहले हम विकृत गंधता क्रिया पढ़ते हैं कि ये क्रिया होती क्या है। अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले कि जिसमें क्या होता है, खाद्य पदार्थ, कैसे खाद्य पदार्थ, तेल वसायुक्त खाद्य पदार्थ उपचयित हो जाते हैं और उपचयित हो जाते हैं तो वो स्वाद और रंग अपना बदल देते हैं। वो क्रिया क्या कहलाती है? विकृत गंधता कहलाती है। ओके, यानी ऑयली फूड क्या होते हैं? उपचयित हो जाते हैं। उपचयित का मतलब क्या होता है? ऑक्सीजन के साथ क्रिया करते हैं तो वो उपचयित हो जाते हैं। आपने अगर ऑक्सीडेशन या अपचयन अपक्रिया पढ़ी हो तो उसमें पढ़ा होगा कि जिस क्रिया में ऑक्सीजन जुड़ती है वो अपचयन अभिक्रिया या ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहलाती है। तो इसमें भी ऑक्सीजन ही, ऑक्सीजन ही जुड़ रही थी, तो ऑक्सीजन जुड़ रही थी तो वो उपचयित हो रहा था खाद्य पदार्थ, और उपचयित हुआ तो वो अपना स्वाद और रंग को बदल दिया उसने, तो वो कहलाई विकृत गंधता। इसको रोका कैसे जाए? पहला तो वही था जो हम अभी पढ़ के आए थे, नाइट्रोजन गैस को भर लो। दूसरा, वायुरोधी बना दिया जाए। आपने अपने घरों में देखा हो, आपकी माँ या घर में अन्य कोई सदस्य कोई भी ऑयली प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे नमकीन वगैरह, काफ़ी और भी ऑयली चीज़ें होती हैं, तो उसको काफ़ी दिनों तक अगर सेव रखना चाहें वो तो क्या करती हैं, या तो किसी ऐसे डिब्बे में रखेंगे जिसमें एयर ना जाए, हवा ना जा पाए, या फिर उसे पॉलीथीन में कवर करके रख देती हैं। क्यों रख देती हैं? क्योंकि जगह अगर उसमें ऑक्सीजन गई तो वो क्या कर देगी, उसे ख़राब कर देगी, यानी विकृत गंधित कर देगी।
प्रतिऑक्सीकारक का उपयोग करें, यानी ऑक्सीजन वहाँ पर ना जा पाए ऐसी चीज़ लगी जाए। और कुछ दिनों के लिए अगर रखना है सेब तो रेफ्रिजरेटर का भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से इस विकृत गंधता को भी रोका जा सकता है, यानी जो ऑयली प्रोडक्ट है उनको ख़राब होने से बचाया जा सकता है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्थापन और द्विविस्थापन अभिक्रिया में अंतर लिखिए। तो सबसे पहले विस्थापन अभिक्रिया देखते हैं। विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है? तो विस्थापन अभिक्रिया का पहला पॉइंट है अपना कि इस क्रिया में क्या होता है, अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को क्या करता है, विस्थापित करता है। विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं? जिसमें अधिक ताकतवर, ताकतवर कह सकते हैं हम, क्रियाशील ना समझो तो ताकतवर तो जानते ही हैं, यानी एक कमज़ोर व्यक्ति को ताकतवर व्यक्ति क्या कर रहा है, हटा रहा है वहाँ सर। तो इसमें भी वही हो रहा है कि अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके स्थान से हटा देता है, विस्थापित कर देता है, वो कहलाती है विस्थापन अभिक्रिया। पहला पॉइंट ये हो गया। इसमें पहला पॉइंट क्या है अपना, इसमें होता है अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान। इसमें मैंने लिख नहीं पाया है, चलो मैं बोल देता हूँ। तो इस क्रिया में क्या होता है, आयनों का आदान प्रदान होता है, जिसमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान हो वो द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। तो विस्थापन अभिक्रिया में क्या हो रहा था, कम क्रियाशील तत्व को क्या कर रहा है, अधिक क्रियाशील तत्व विस्थापित कर रहा है, हटा रहा था। इसमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, वो द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। ओके, इंग्लिश में हम समझ सकते हैं, इसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहा जाता है। इसमें मोर रिएक्टिव जो एलिमेंट है वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है वहाँ से। डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, आयनों का ट्रांसफ़र होता है। समीकरण में हम देख सकते हैं जो हम पहले पढ़ के आए थे ना, आयरन का और कॉपर सल्फेट का, वही है दोनों। यहाँ पर भी हम अपचय अभिक्रिया में पढ़ के आ चुके हैं कि जब सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड दोनों की क्रिया कराई तो क्या हुआ, देखिएगा यहाँ पर देख सकते हैं हम, Na था वो Cl के साथ जा कर के मिल गया और Va था वो SO4 के साथ मिल गया। यानी क्या हुआ है यहाँ पर, ये तो Cl के साथ मिल गया सोडियम, और सल्फर बेरियम के साथ मिल गया। चेक करते हैं हम, बेरियम सल्फेट के साथ मिला है, सोडियम क्लोराइड के साथ, क्लोरीन के साथ मिला है। तो इस तरह से बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड बन जाता है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है अम्ल और क्षार में अंतर। मतलब नाइन क्वेश्चन तक हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हुआ, जिसमें हमें जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो हमने कंप्लीट कर लिए। अब हम सेकंड क्वेश्चन या कह सकते हैं सेकंड चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहला अपना क्वेश्चन है कि अम्ल और क्षार में अंतर लिखिए। इसमें से चार नंबर का क्वेश्चन है, तो इसमें चार पॉइंट हमें अच्छी तरह से याद करना है। मैंने दिए हैं पाँच, लेकिन हमको चार कंप्लीट करना है अच्छे से। एक मैंने ऐसे दे इसीलिए दे दिया है कि आपको एक भूल भी जाओ तो बाकी आपको आ जाए। तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं, इसको रिवाइज करते हैं हम। अम्ल क्या होते हैं सबसे पहले तो ये देखना। ये जो अम्ल होते हैं इनको जब जल में घोला जाता है तो ये H प्लस आयन देते हैं। और क्षार क्या होते हैं, क्षार को जल में जब जल में घोला जाता है तो OH नेगेटिव आयन देती है। कंप्लीट, ओके। अम्ल जल में घुलते हैं तो H प्लस आयन देते हैं और क्षार जल में घुलते हैं तो OH नेगेटिव आयन देते हैं। दूसरा पॉइंट, स्वाद में खट्टे होते हैं, ये स्वाद में कड़वे होते हैं। ये स्वाद में कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं। क्लियर, अम्ल खट्टे, क्षार कड़वे। तीसरा है, ये नीले लिटमस पेपर को लाल कर रहे हैं, इसका जस्ट उल्टा कर दीजिए क्षार में, ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। नेक्स्ट, क्षारक जो होते हैं ना, उनको उदासीन कर दिया जाता है। किसके द्वारा, अम्ल के द्वारा। अम्ल क्या करते हैं, क्षारकों को उदासीन कर देते हैं। जैसे ही अम्ल की मात्रा अगर क्षार में कड़वेपन में मिलाई जाएगी तो वो तो उदासीनता की ओर आएगा, सेवन पॉइंट की ओर आएगा ही, जैसे कि हमने पीएच स्केल में पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ लेंगे, पीएच स्केल है हमारे इसमें, कंप्लीट कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं है। अम्ल क्या करते हैं, इसका जस्ट उल्टा कर दो। अम्लों का क्या होता है इसमें, ये भी उदासीन, यानी अम्ल क्षारकों को उदासीन कर रहे थे और क्षारक अम्लों को उदासीन करने का काम करेंगे। यानी कोई खट्टा है, उसमें जैसे ही मैंने कड़वा कड़वापन डाला, डालूंगा तो वो क्या होगा, वो भी सेवन पीएच सेवन की ओर ही जाएगा। अब बात करते हैं मेन पॉइंट की, पीएच मान की। तो जो क्षार का और अम्ल का पीएच मान होता है वो क्या होता है? तो हमें अगर अम्ल का पीएच मान देखना है तो पीएच मान अम्ल का होता है सात से कम, सात से कम होता है, और क्षार का पीएच मान सात से ऊपर होता है। यानी पीएच स्केल होती है उसमें जीरो से चौदह तक संख्या होती है, उसमें बीच में सेवन पॉइंट होता है। अब वो सेवन पॉइंट से अगर नीचे की ओर जैसे ही पीएच मान जाता है तो वो पदार्थ अम्ल होता है, और अगर पीएच मान सात से ऊपर की ओर होता है तो वो क्या होता है, क्षार होता है। इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। पीओपी क्या है, इसे आर्द्ररोधी बर्तन में क्यों रखा जाता है, समीकरण भी लिखिए। पीओपी देखा होगा आपने अपने घरों में जो डेकोरेटिव डिजाइन निकाले जाते हैं, छतों में फ्लावर वगैरह बनाए जाते हैं, अदर डिजाइन निकाले जाते हैं, तो वो एक पाउडर सा आता है मार्केट से, वही होता है पीओपी। हम बात करते हैं कि पीओपी बनता कैसे है। जिप्सम, यहाँ पर लिखा दिख रहा है आपको जिप्सम, ये जिप्सम होता है ना, उसको जब 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, 373 केल्विन पर गर्म किया जाता है, तो वो क्या होता है, जल के अणुओं को त्याग देता है। मतलब वो वाटर था उसमें, वो वेपर के रूप में निकल जाता है। वेपर के रूप में निकल जाएगा तो उसमें वाटर की मात्रा ख़त्म हो जाएगी, बहुत कम रह जाएगी ना के बराबर। वो हेमीहाइड्रेट या प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है।
Okay, water plaster of Paris का निर्माण कैसे होता है? जिप्सम को जब 100 डिग्री सेल्सियस पर हीट दी जाती है, गर्म किया जाता है, तो क्या हो जाता है, उसमें से जल के अणु हो जाते हैं, वो निकल जाते हैं, जल उसमें से निकल जाता है। इस तरह से पीओपी का निर्माण हो जाता है। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन था कि इसे आर्द्ररोधी बर्तन में क्यों रखा जाता है। आर्द्ररोधी, आर्द्ररोधी का मतलब होता है, आर्द्र मतलब नमी, रोधी से रोधक, यानी जिसमें आर्द्रता ना पहुंच पाए, नमी ना पहुंच पाए, ऐसे बर्तन में क्यों रखा जाता है। तो आपने अगर देखा हो उसे गौर से, अगर पीओपी को कुछ देर के लिए गीला करके छोड़ दिया जाए तो वो पत्थर जैसी बन जाती है, राइट ना। तो जो पीओपी होती है वो जल को बहुत जल्दी अवशोषित करती है, यानी अपनी ओर बहुत जल्दी खींच लेती है, और खींच लेती है तो वे कठोर जिप्सम का निर्माण कर लेती है। वही जो पत्थर जैसा बन गया वही कठोर जिप्सम बन जाता है। जब घोलते हैं उसे तो लिक्विड जिप्सम हो गया। अब हीट दे दी तो फिर से प्लास्टर ऑफ पेरिस बना लो। तो वो कठोर जिप्सम में ना बदले, इसके लिए क्या किया जाता है, इसे आर्द्ररोधी बर्तन में रखा जाता है। आपने अगर देखा हो उसे गौर से तो उसका जो थैली आती है ना, पैकेट में आता है ना, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। उसमें थोड़ी बहुत पानी की मात्रा भी नहीं जा सकती अगर भींग भी जाए तो, इतना वो रहता है हार्ड उसका कवर थैला। जैसा इसका समीकरण देख सकते हैं कि जिप्सम, यानी इसका फार्मूला है C S O four point two H two O, ये जिप्सम का फार्मूला है। इसको जब हीट दी, गर्म किया तो पीओपी बना, जिसका फार्मूला होता है पीओपी का C A S O four point half H two O. और जो वाटर बताया था अभी कि वाटर के अणु निकल जाते हैं, वो वंस एक सही एक बटा दो, one one half H two O मतलब निकल गया। बचा कितना, C S O four half H two O, half H C S O four point half H two O, ये फार्मूला होता है पी ओ पी का। क्लियर।
जिप्सम को जब हीट दी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे तो वो पीओपी बना। Clear question? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम कंप्लीट करते हैं अपना। उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, इसे उदाहरण सहित समझाना है। उदासीन क्या होता है, अभी पढ़ा था, ये इसको उदासीन करता है, वो उसके उदासीन करता है अम्ल क्षार में। तो उदासीनीकरण जो अभिक्रिया होती है उसमें जब अम्ल और क्षार दोनों को क्रिया कराई जाती है तो लवण और जल का निर्माण होता है। वो लवण और जल क्या होते हैं देखते हैं। ये एन ओ एच है वो क्या है, क्षार है। एच सी एल है वो क्या है, अम्ल है। जब दोनों की क्रिया कराई तो एन ए सी एल यानी लवण बन गया। नमक, जो साधारण नमक हम खाते हैं उसका फॉर्मूला है सोडियम क्लोराइड, और वाटर जल का निर्माण हुआ। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है कि जिस क्रिया में अम्ल और क्षार क्रिया करके लवण और जल का निर्माण कर लें वो उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। इस तरह से हमारा ये भी क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों करता है? जो अम्लीय विलयन होता है उसमें से करंट फ्लो क्यों होता है? तो हमें पता है अम्ल के बारे में तो कि जल में घोले जाते हैं तो H प्लस आयन देते हैं या H three O plus ion देते हैं, H plus या H three O plus ion देते हैं। प्लस नहीं लगा पाया है, कोई बात नहीं, मैं बोल रहा हूँ। अम्ल को जल में जब जल में घोला तो H plus या H three O plus ion देते हैं। अब आयन्स देंगे तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र अच्छी तरह से होगा, फ्लो कर सकता है। तो इस तरह से जलीय विलयन था वो विद्युत का चालन करता है, यानी उसमें से विद्युत प्रवाहित की जा सकती है। यहाँ पर चालन नहीं लिख पाया है, मिस मिसप्रिंट हो गया है। चलो मैं बोल देता हूँ, एक बार रिपीट कर रहा हूँ। अम्ल जल में घुलकर H plus या एच थ्री ओ प्लस आयनों का निर्माण करते हैं। इस कारण अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है। ओके, नोट कर लो।
चलो समीकरण की ओर जाते हैं। अम्ल का जलीय विलयन यानी जल और अम्ल दोनों को मिलाया तो ये H three O plus ion दे रहे हैं और क्लोरीन अलग निकल गया। समझ गए ना? अम्ल क्यों करता है? क्योंकि ये H plus ion देता है जल में घुलने पर। अब जब देगा आयन्स, इलेक्ट्रॉन्स देगा, तो भाई ट्रांसफ़र भी होना है फिर तो करंट को। अब पढ़ते हैं अपन पीएच स्केल। अभी बात कर रहे थे पीएच स्केल क्या है, पीएच मान क्या है। पीएच के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले पीएच होता क्या है? Power of hydrogen, power of hydrogen या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन इसका फुल फॉर्म होता है। तो पीएच स्केल होती क्या है? पीएच स्केल वो स्केल होती है जो किसी विलयन में से H plus आयनों का पता चलता है कि इसमें H plus ion है या नहीं। पीएच स्केल क्या काम करती है? किसी भी विलयन में से H plus आयनों को बताती है। इस स्केल में मैंने अभी बताए थे जीरो से चौदह तक संख्या अंकित होती है, बीच में सात होता है। अगर सात से नीचे की ओर होता है या ऊपर की ओर होता है तो इसको गुण में हम पढ़ लेंगे। अगर अब गुण पढ़ते हैं अपन, यदि किसी विलयन का पीएच मान सात से कम होता है, देखिए मैंने अभी बताया था, अगर किसी विलयन का पीएच मान सात से कम होता है तो वो कैसा होगा? एसिडिक। लेस देन सेवन होगा पीएच तो वो सॉल्यूशन कैसा होगा? एसिडिक होगा, अम्लीय होगा। अगर मोर देन सेवन होता है पीएच तो वो बेसिक या एल्कलाइन होगा, यानी क्षारीय होगा। सात से अधिक होगा पीएच मान तो वो क्षारीय होगा या बेसिक या एल्कलाइन होगा। यदि किसी विलयन का पीएच मान सेवन हो, ओनली सेवन हो पीएच मान, तो वो न्यूट्रल होगा या उदासीन होगा। Okay, complete question. Next question अपना, हमारे दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व है? अभी पीएच की बात कर रहे थे, फिर उसके गुण भी पढ़ लिए, अब इसका महत्व भी बताना है। हमारे दैनिक जीवन में क्या महत्व होता है इसका। तो पहला तो यही है कि हमारे पेट में, हमारे आमाशय में उपस्थित जो अम्ल होता है, कौन? HCl। Yes, जो HCl होता है ना, उसकी जानकारी का पता चलता है।
दूसरा है मिट्टी की उपजाऊ शक्ति के बारे में, कि मिट्टी उपजाऊ है या नहीं है, उसका भी इसी से पता चलता है पीएच स्केल से। तीसरा, अम्लीय वर्षा की जांच के लिए, जो वर्षा है, कोई बारिश हुई, उसमें से पहचान सकते हैं कि वर्षा ये अम्लीय थी या नहीं थी, पीएच स्केल से पता चल जाता है। कैसे? अगर H plus ion होंगे देगा वो, तो क्या होगा, एसिडिक कंडीशन में होगा भाई सॉल्यूशन। चलिए इम्पोर्टेंस भी हम कंप्लीट कर चुके इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं इसका, सेकंड चैप्टर का नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, बेकिंग सोडा या खाने का सोडा और धोने के सोडा का सूत्र लिखते हुए दो दो उपयोग लिखना है। इन दोनों के सूत्र बताना है और दो दो उपयोग बताना है। तो सबसे पहले बेकिंग सोडा के बारे में पढ़ लेते हैं। बेकिंग सोडा को खाने का सोडा भी कहा जाता है। खाने का सोडा तो नाम सुना होगा काफ़ी, दोनों का ही नाम सुना है भाई, यूज भी किया है, बहुत बार यूज किया है। चलो, इसका सूत्र होता है N A H C O three। इसका पूरा नाम है, अगर रासायनिक नाम पूछा जाए तो सोडियम बाइकार्बोनेट या sodium hydrogen carbonate. Clear. Baking soda का फॉर्मूला क्या होता है, N A H C O three। इसका रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट। अब इसकी यूज की बात की जाए तो आपने बेकरी नाम तो काफ़ी सुना होगा, उसमें बेकिंग पाउडर के रूप में होता है। और बेकरी या टोस्ट वगैरह है, पपड़ी है, पेटीज है, ये सारी चीज़ें जो बनती हैं बेकरी से ही तो बनती हैं। तो इसमें बेकिंग पाउडर के रूप में होता है, खाने के सोडा के रूप में। नेक्स्ट, सोडा अम्ल बनाने में या अग्निशामक में, आग बुझाने में। क्लियर। चलिए अब बात करते हैं धोने वाले soda, washing soda, washing powder, add पड़ा होगा वॉशिंग पाउडर निरमा। तो उसका सूत्र क्या होता है? उसका सूत्र होता है N A two C O three, sodium carbonate. इसका रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. Clear, सूत्र कंप्लीट, सोडियम कार्बोनेट। थोड़ा सा डिफरेंस है सूत्र में दोनों में। उपयोग देखा जाए तो इसका उपयोग कांच, साबुन और कागज़ उद्योग में होता है। कांच बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है, साबुन बनाने में भी यूज़ किया जाता है और कागज़ उद्योगों में भी किया जाता है, कागज़ बनाते हैं।
और ये तो सभी जानते हैं भाई, साफ सफाई में किया जाता है, इससे तो कोई छुपा ही नहीं भाई, इससे तो कोई नहीं रहा है, सब जानते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन अपना पढ़ते हैं। यहाँ अपना 16 तक सेकंड चैप्टर भी कंप्लीट हुआ है। यहाँ पर सेकंड चैप्टर के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे बोर्ड परीक्षा के लिए वो भी कंप्लीट हुए। अब आप थर्ड चैप्टर को पढ़ेंगे जिसमें ओनली 2 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से सिर्फ 2 नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो 2 नंबर में सिर्फ हमें बहुत कम पढ़ना है। चलो इसे भी कंप्लीट करते हैं। तो अपना क्वेश्चन है, सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है? सोडियम होता है, सोडियम क्या है? सोडियम है ना, वो एक अधिक क्रियाशील धातु है। कैसी धातु है? अत्यधिक क्रियाशील, बहुत अधिक क्रियाशील है। अगर इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर छोड़ दिया जाए, यानी रखा हो नॉर्मल टेम्परेचर पर, या कह सकते हैं इन्वायरमेंट में रख दो, तो उस इन्वायरमेंट में जो नमी घुली है या ऑक्सीजन हो, उसके साथ तेज़ी से क्रिया कर लेगा ये। तेज़ी से क्रिया करने के बाद क्या करेगा पता है? आग पकड़ लेता है, आग लग जाती है। आपने देखा हो पानी से, पानी में आग लग गई, तो इस तरह से काफ़ी बताते हैं, वो इनका ही यूज होता है, जादूगर करते हैं यूज ज़्यादातर। खोपड़ी में आग लगा दी, उसी सोडियम का लेप लगा लिया, उस पर पानी छिड़का, आग लग गई। लेकिन अगर इसे केरोसिन में रखा जाए तो वहाँ पर कुछ नहीं क्रिया करता है, ना तो घुलता है ना उसके साथ कोई क्रिया करता है, इसीलिए उसे मिट्टी के तेल या केरोसिन में रखा जाता है। क्लियर? सोडियम होती है उसे अगर खुले में छोड़ दिया जाता है तो सिंपली वो वायुमंडल में घुली नमी या कोई वायु हो उसके साथ क्रिया कर लेगी, यानी आग पकड़ लेगी। तो इसके बचाव के लिए उसे मिट्टी के तेल में रख दिया जाता है। कंप्लीट क्वेश्चन अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उदय उभयधर्मी ऑक्साइड क्या है?
इसका उदाहरण भी देना। तो उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? वे ऑक्साइड जो अम्ल क्षार दोनों के गुणों को दर्शाते हैं। ऐसे ऑक्साइड हैं जो अम्लीय और क्षारीय दोनों के बिहेवियर को दर्शाया जाता है। एसिड और बेस दोनों के बिहेवियर को दर्शाते हैं, वो उभयधर्मी ऑक्साइड या एम्फाटिक ऑक्साइड कहलाते हैं। क्लियर? इसका एग्जाम्पल है एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड। क्लियर? उभयधर्मी ऑक्साइड यानी इंग्लिश में कह सकते हैं एम्फाटिक ऑक्साइड। कंप्लीट क्वेश्चन अपना ये, क्योंकि ये दो नंबर के हैं इसीलिए जल्दी हो रहा है। नेक्स्ट, आयनिक यौगिक क्या है, इनके गुण भी लिखिए। तो इसमें मैंने दो क्वेश्चन एक ही में कर दिए हैं। आयनिक यौगिक क्या है ये क्वेश्चन अलग है, इनके गुण क्या है ये भी अलग, तो दोनों अलग भी आ अलग आते हैं। ठीक है, ये नहीं है कि दोनों एक साथ आएंगे, दो नंबर में ऐसे कैसे आ जाए, मगर मैंने दोनों को एक ही जगह यूज कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग कर लेना जब आए तो। तो आयनिक यौगिक पढ़ते हैं हम क्या होते हैं। आयनिक यौगिक कब बनते हैं? धातु से अधातु में इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर हो। क्लियर? धातु से अधातु में इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होगा तब आयनिक यौगिक बनते हैं। क्लियर? धातु से अधातु में अगर इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफ़र हो रहा है, यानी मेटल से नॉन मेटल में अगर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है तो वो आयनिक यौगिक या आयनिक कंपाउंड बनते हैं। क्लियर? इनकी अगर प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ा जाए, गुण के बारे में पढ़ा जाए, तो इनके गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, अधिक होता है। क्लियर? बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इसके कैसे होते हैं? हाई होते हैं। नेक्स्ट, धनात्मक और ऋणात्मक आयनों के बीच आकर्षण बल होता है। पॉजिटिव और निगेटिव जो आयंस होते हैं उनके बीच क्या होता है? अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा होता है। थर्ड पॉइंट है अपना कि ये जल में घुलनशील होते हैं, लेकिन केरोसिन पेट्रोल आदि में अघुलनशील होते हैं। वाटर में तो घुल जाते हैं लेकिन केरोसिन पेट्रोल में नहीं घुलते हैं। इनकी खासियत है यानी कि। तो इस तरह से ये क्वेश्चन अपना कंप्लीट हुआ।
अब अपन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी की ओर। ट्वेंटी वाला क्वेश्चन है, आयनिक यौगिकों के गलनांक उच्च क्यों होते हैं? अभी पढ़ा था आयनिक यौगिकों के गलनांक वो क्वथनांक उच्च होते हैं, तो वो होते क्यों हैं देखते हैं। जो आयनिक होते हैं, आयनिक कंपाउंड होते हैं, वो ठोस और कठोर होते हैं। अगर कोई चीज़ ठोस और कठोर होगी तो उनके आयनों के बीच क्या होगा, मजबूत अंतराणिक आकर्षण बल होगा। यानी जो कण होंगे वो एक दूसरे को बहुत ताकत से जकड़े हुए होंगे, इसीलिए तो वो ठोस है। अब ठोस है कोई चीज़ तो उसको तोड़ने के लिए भी बहुत ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा बल यानी ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो इसीलिए इनका गलनांक कैसा होता है, उच्च होता है, अधिक होता है। क्लियर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन वाला, धातु और अधातु में रासायनिक और भौतिक गुणों के आधार पर अंतर लिखिए। तो इसमें दो क्वेश्चन है आपके, भौतिक गुणों के आधार पर धातु अधातु में अंतर और रासायनिक गुणों के आधार पर धातु अधातु में अंतर। मैंने बिल्कुल अलग लिखी हैं लेकिन दिया एक ही में है। अगर आपको धातु अधातु में दो अंतर आते हैं रासायनिक गुणों के आधार पर तो रासायनिक गुणों के आधार पर लिख सकते हैं, भौतिक गुणों के आधार पर आ सकता है तो भौतिक गुणों के आधार पर लिख सकते हैं। चलो कंप्लीट करते हैं। अगर भौतिक अवस्था देखी जाए, भौतिक अवस्था का मतलब होता है कोई भी चीज़ को हम बिना छुए, बिना टच किए, बिना कोई क्रिया कराए देख करके ही बता दें, वो भौतिक अवस्था हो गई उसकी, भौतिक गुण बताए जाएंगे। यानी किसी व्यक्ति के अगर बता हालचाल पूछे जाए, ये गोरा है, ये लंबा है, इस तरह से गुण बताए जाए तो वो भौतिक गुण बताए जा रहे हैं उसके। अगर रासायनिक गुण देखे जाएं, उसके अंदर के गुण देखे जाएं तो उसके साथ रहेंगे, बर्ताव करेंगे, तब अंदर के गुण पता होगा। तो इसी तरह से धातु के भौतिक गुण कब पता चलेगा, जब उसे देखते हैं हम। और रासायनिक गुण कब पता चलेगा, जब उसके साथ किसी भी अन्य किसी पदार्थ तत्व की क्रिया कराई जाएगी। तो भौतिक गुण क्या होते हैं देखते हैं। पहला क्वेश्चन अपना पॉइंट है कि धातुएं जो होती हैं ना, सभी धातुएं सामान्यतः ठोस होती हैं।
इसका अपवाद है पारा। पारा जो धातु होती है वो ठोस नहीं होती, वो लिक्विड स्टेट में होती है। मरकरी जो होती है वो लिक्विड स्टेट में होती है, ठोस नहीं होती है। यानी सभी मेटल कैसी होती हैं? सॉलिड होती हैं, लेकिन जो एक्सेप्शन में अगर पूछी जाए तो मरकरी होती है वो लिक्विड स्टेट में होती है। और अगर नॉन मेटल की बात की जाए फिजिकल प्रॉपर्टी में इसकी में, तो ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में मिलेगी ये अधातु, यानी लिक्विड भी होगी, सॉलिड भी होगी और गैसियस स्टेज में भी, तीनों स्टेट में होगी। सेकंड पॉइंट है इसका, धातुओं में चमक होती है, लस्चर होती हैं जी मेटल, लेकिन ये नॉन लस्चर होती हैं मेटल, इनमें चमक नहीं होती। हाँ होती है एक में, आयोडीन में, एक्सेप्शन में आयोडीन कह सकते हैं। सभी धातुओं में चमक नहीं होती, लेकिन जो आयोडीन एक्सेप्शन में है उसमें चमक होती है, जो नमक में पाया जाता है, अपना साधारण नमक जैसे घर में खाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अपना, धातुओं में आघातवर्धनीयता एवं तन्यता गुण पाया जाता है। Malleability and ductile and tensile property पाई जाती है। लेकिन अगर नॉन मेटल की बात की जाए तो नहीं होता है इसमें, ये तो भंगुर होती हैं, टूट जाती हैं। अगर इनको चोट दी जाएगी, खींचा जाएगा तो टूट जाएंगे, ख़त्म। तो ये फिजिकल प्रॉपर्टी होगी। अब नॉन, अब देख लेते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। सबसे पहले मेटल में पढ़ते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़। तो पहला पॉइंट इसका पढ़ते हैं हम, जो मेटल होती है ना, जब ऑक्सीजन के साथ क्रिया करती है वो क्या बनाती है? क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। कैसी ऑक्साइड बनाती है? एल्कलाइन या बेसिक ऑक्साइड बनाती है। जैसा कि हम देख सकते हैं सोडियम ऑक्सीजन के साथ क्रिया कर रही है तो सोडियम ऑक्साइड बना लिया है उसने। और नॉन मेटल में देखा जाए अगर केमिकल प्रॉपर्टीज़ की तो नॉन मेटल धातु लिख दिया है, चलो अधातु लिख लेना यहाँ पर, आ बना लेना।
चलो यहाँ पर लिख नहीं पाया, आप लिख लेना अधातु। अधातु ऑक्सीजन के साथ जब क्रिया करती है तो वो अम्लीय ऑक्साइड बनाती है। कैसे बनाती है? बेसिक ऑक्साइड बनाती है। जैसा कि कार्बन है ना, वो नॉन मेटल है, ऑक्सीजन के साथ क्रिया की, यानी उसकी उपस्थिति में जब जला ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड बनाई। सेकंड प्रॉपर्टी हम पढ़ते हैं मेटल की, केमिकल वाली। तो जो अम्ल होते हैं उनके साथ कोई मेटल क्रिया करेगी तो H2 विस्थापित होता है, यानी हाइड्रोजन गैस निकलती है। जैसा कि हम देख सकते हैं Zn metal है, HCl के साथ क्रिया कर रही है तो ZnCl बनाया और H2 gas निकली बाहर, विस्थापित हुई। अगर हम नॉन मेटल की बात की जाए, गलती हो गई, थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अधातु अम्ल के साथ कोई क्रिया नहीं करती, यानी नॉन मेटल क्या होते हैं, वो एसिड के साथ कोई क्रिया नहीं करती। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं अपने। अमलगम क्या है? अमलगम एक मिश्र धातु है। वो मिश्र धातु कैसी है? वो एक ऐसी मिश्र धातु है जिसमें पारा मिश्रित होता है। एक धातु पारा होता है, बाकी कोई भी धातु। अगर सोडियम के साथ मिलाए तो सोडियम अमलगम बन गया, पोटेशियम के साथ मिला तो पोटेशियम अमलगम। क्लियर? पारा कैसी धातु होती है? पारा एक ऐसी मिश्र धातु होती है जिसमें, सॉरी, अमलगम, अमलगम एक ऐसी धातु होती है, एक ऐसी मिश्र धातु होती है जिसमें एक धातु पारा मिला होता है, यानी पारा मिला होगा और बाकी अन्य, जैसा कि सोडियम के साथ मिला तो सोडियम अमलगम बन गया, पोटेशियम के साथ मिला तो पोटेशियम अमलगम बन गया। क्लियर? समझ गए ना अमलगम क्या होता है? वह मिश्र धातु जिसमें एक धातु पारा मिला हुआ होता है। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, आघात वर्धनीयता एवं तन्यता को समझाइए। मेलिएबिलिटी एंड डक्टाइल या टेंसाइल कह सकते हैं। ये प्रॉपर्टी बताना है। ये प्रॉपर्टी किसमें अभी हमने पढ़ी थी? मेटल में। तो मेटल की प्रॉपर्टी दोनों को पढ़ते हैं अपन। सबसे पहले पढ़ते हैं आघात वर्धनीयता या मेलिएबिलिटी। तो ये मेलिएबिलिटी या आघात वर्धनीयता, आघात वर्धनीयता गुण कौन सा होता है? ये वो गुण होता है जिसमें इन्हें पीटने पर चादर या सीट का आकार ले लेती है, टूटती नहीं है, तभी तो आघात वर्धनीयता गुण होता है इनमें। अगर ये टूट जाती हैं तो फिर तो भंगुर हो जाती हैं। तो आघात वर्धनीयता गुण कौन सा होता है कि धातुओं में ऐसा गुण होता है जिसमें इन्हें पीटा जाता है तो ये चादर या सीट का आकार ले लेती हैं, टूटती नहीं है। जैसा कि सोना और चांदी है ना, ये सबसे अच्छी आघात वर्धनीय धातु। आपने देखा होगा ज्वेलरी बनाई जाती है तो कितना पतला कर दिया जाता है सोने को, फिर भी टूटता नहीं है। तो ये बेस्ट एग्जाम्पल है इसके। नेक्स्ट हम तन्यता या टेंसाइल या डक्टाइल प्रॉपर्टी इसकी पढ़ें तो उसमें सिर्फ यही होता है जिसमें चोट दी जा रही थी इसमें खींचा जाता है, और खींचा जाता है तो एक पतले तार के रूप में बदल जाता है, पतला तार। यही टेंसाइल या डक्टाइल प्रॉपर्टी कहलाती है। इसके लिए भी अगर बेस्ट एग्जांपल देखा जाए तो सोना ही है। कहा जाता है कि एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर तक लंबा तार खींचा जा सकता है। एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर तक लंबा तार खींचा जा सकता है। तो आघात वर्णिता गुण कौन सा होता है? जिसमें इसे पीटने पर चादर का रूप ले लेती। बेस्ट एग्जाम्पल सोना चांदी। तन्यता गुण जिसमें इन्हें खींचने पर पतले तार के रूप में बदल जाए। बेस्ट एग्जाम्पल गोल्ड, सोना ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है, इस्पात का क्यों नहीं? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए जो तांबा होता है ना, वो इस्पात की अपेक्षा विद्युत का अच्छा चालक होता है या ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है।
तो यही कारण है कि तांबे का उपयोग टैंक बनाने में इसीलिए किया जाता है क्योंकि तांबा होता है वो लोहे की तुलना में विद्युत का अच्छा चालक होता है। इस्पात लोहे का ही रूप है। जो तांबा होता है वो लोहे की तुलना में कैसा होता है? विद्युत का बहुत अच्छा चालक होता है। वायर बनाए जाते हैं जैसा कि अपन जानते ही हैं अच्छी तरह से, लोहे के नहीं बनाए जा सकते। बनाए जाते हैं क्या? बहुत कम बनाए जाते हैं, वो तो सपोर्ट के लिए होते हैं। तांबे का यूज़ किया जाता है, कॉपर का यूज़ किया जाता है वायर में। क्यों? क्योंकि ये विद्युत के अच्छे चालक होते हैं और हीट के भी। इसीलिए गर्म जल को जो बनाते हैं या टैंक को जो बनाया जाता है, इसीलिए तांबे का उपयोग किया जाता है। क्लियर? सीधी सी बात इतना समझ लीजिए कि जो तांबा होता है वो लोहे की तुलना में अधिक सुचालक किस किस का, विद्युत और ऊष्मा दोनों का सुचालक होता है, इसीलिए इसका उपयोग किया जाता है, इस्पात या इस लोहे का नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कंप्लीट करते हैं। कार्बन के सर्वतोमुखी गुण लिखिए, यानी ये आ गया अपना फोर्थ चैप्टर का क्वेश्चन। थर्ड चैप्टर के टू नंबर के क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके। अब हम जाते हैं फोर की ओर। फोर चैप्टर में हम पढ़ेंगे फोर नंबर के क्वेश्चन। इसमें से सिर्फ चार नंबर का क्वेश्चन मिलेगा हमें पढ़ने को। तो पहला गुण यही है कार्बन का श्रृंखलन, और दूसरा है चतुस्संयोजकता। यही गुण बहुत ज़्यादा इसमें दर्शाए जाते हैं। श्रृंखलन मतलब अपने साथ जोड़ने की क्षमता। कार्बन के द्वारा कार्बन के ही दूसरे परमाणु के साथ सहसंयोजी आबंध के द्वारा ये श्रृंखला बना लेता है, जिसे कैटेनेशन कहा जाता है। ये अपने से यानी कार्बन अन्य कार्बन परमाणुओं को अपने से जोड़ता है। वो आबंध सहसंयोजी आबंध होते हैं और ये फर्स्ट, सेकंड और सॉरी सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड, ये तीनों बॉन्ड के द्वारा अपने से कार्बन अन्य कार्बन परमाणुओं को जोड़ता है। क्लियर? कार्बन कार्बन से सिंगल बॉन्ड के द्वारा भी जुड़ता है, डबल बॉन्ड के द्वारा भी जोड़ता है, ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा भी। खैर एक आबंध भी होता है, दो आबंध भी होता है, त्रिपल आबंध भी होता है इसमें। यही श्रृंखलन गुण कहलाता है। चतुसंयोजकता यानी इसकी वैलेंसी होती है चार। संयोजकता मतलब संयोजकता बता दी इसकी। कोई कोई भी हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल रहे हैं किसी भी तत्व का, जो बाहरी कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन बचते हैं वो उसकी वैलेंसी होती है। तो इसकी वैलेंसी कितनी होती है? चतुर यानी चार होती है, तो वो कहलाती है चतुसंयोजकता इसकी। क्लियर? यानी इसमें जो प्रोसेस होती है ना, वो इलेक्ट्रॉनों को ट्रांसफ़र करने की नहीं, शेयरिंग करने की होती है। क्लियर? थर्ड चैप्टर में इलेक्ट्रॉनों को ट्रांसफ़र किया जाता है, ट्रांसफ़र किया जा रहा था तो आयनिक बॉन्ड बन रहे थे, आयनिक कंपाउंड बन रहे थे। इसमें आयनों की शेयरिंग होगी और शेयरिंग होगी तो सहसंयोजी यौगिक या कोवैलेंट कंपाउंड या कह सकते हैं कार्बनिक कंपाउंड बनते हैं, कार्बनिक यौगिक भी कहा जाता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहसंयोजी आबंध किसे कहते हैं, इनके गुण भी लिखिए। सहसंयोजी आबंध अभी मैंने बताया था कब बनते हैं सहसंयोजी आबंध, कोवैलेंट बॉन्ड जब दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हो। क्या हो फ्रेंड? इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी, अभी बताया था मैंने, इलेक्ट्रॉनों का शेयरिंग होगी, यहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं होगा। अगर शेयरिंग होगी तो वो सहसंयोजी आबंध या कोवैलेंट बॉन्ड कहलाएगा। क्लियर? अगर इसकी विशेषताओं की बात की जाए तो इनका जो क्वथनांक और गलनांक होता है वो कम होता है। जैसा कि आयनिक बॉन्ड में हमने पढ़ा था उनका ज़्यादा हो रहा था, उच्च होता है, इनका कम होता है। लेकिन ये यौगिक होते हैं वो विद्युत के सुचालक होते हैं। कौन से वाले? आयनिक कंपाउंड वाले, ये कुचालक होते हैं।
इलेक्ट्रॉन अगर ट्रांसफ़र हो रहे थे तो सुचालक था, लेकिन इसमें शेयरिंग हो रही है तो ये कुचालक है। इनके अणुओं में अंतराणुक आकर्षण बल भी कम होता है। मतलब अगर हम आयनिक कंपाउंड के जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको याद कर लेंगे तो इसको भी हम याद वहीं से निकाल देंगे, तुरंत कंप्लीट कर सकते हैं हम। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। सहसंयोजी आबंध किसे कहा जाता है? जिसमें इलेक्ट्रॉनों का क्या होता है, शेयरिंग होती है, साझेदारी होती है। प्रॉपर्टी पढ़ी जाए तो गलनांक उतना कम होगा, ये विद्युत के कुचालक होंगे और अंतराणु का आकर्षण बल भी कम होगा, इंट्रा इंटरेक्शन फोर्स। और ये बैड कंडक्टर, ओके, इस तरह से अपना ये क्वेश्चन भी आसान हो गया। चलिए अब हम जाते हैं 27 क्वेश्चन की ओर। 27 क्वेश्चन क्या है अपना? 27 वाला जो क्वेश्चन है वो है अपना संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। चलिए अंतर पढ़ते हैं। जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं उनमें कार्बन होता है, वो कार्बन से एक आबंध द्वारा जुड़ा होता है। कितने आबंध द्वारा जुड़ा होता है? सिंगल बॉन्ड के द्वारा। लेकिन अगर बात की जाए असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की, तो उसमें दो या त्रिआबंध या कह सकते हैं डबल और ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं कार्बन कार्बन से। कंप्लीट। संतृप्त या सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में जो कार्बन कार्बन से अगर जुड़े होंगे तो वो सिंगल बॉन्ड के द्वारा, और अनसैचुरेटेड में डबल या ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा कार्बन कार्बन से जुड़े। नेक्स्ट पॉइंट है अपना, ये बहुत कम क्रियाशील होते हैं। अनसैचुरेटेड की बात करें तो इसका अपोजिट कर दीजिए, ये अधिक क्रियाशील होते हैं। तीसरा पॉइंट, सैचुरेटेड में इनका जो प्रथम सदस्य होता है, फर्स्ट मेंबर होता है, वो मीथेन होता है। क्या होता है? मीथेन।
अगर इसमें बात की जाए फर्स्ट मेंबर की, तो कार्बन कार्बन से दो बंध के द्वारा जुड़ा, यानी दो कार्बन से स्टार्ट होगा, तो दो कार्बन वाला इथाइन और इथीन होता है। अब ये इथाइन और इथीन कैसे होता है तो मैं बता दूं थोड़ा सा आपको कि जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है वो दो भागों में डिवाइड हो जाता है, एल्काइन और एल्कीन में। तो एल्काइन से ये इथाइन आया और एल्कीन से इथीन आया। क्लियर। लास्ट वाला पॉइंट है सैचुरेटेड में, इनका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है, C N H two N plus two होता है। लेकिन अगर इसकी बात की जाए सामान्य सूत्र की, तो अभी मैंने बताया था एल्काइन का अलग है, एल्कीन का अलग है। एल्काइन में कार्बन होंगे उससे दुगना हाइड्रोजन होंगे, लेकिन अगर एल्कीन की बात करें तो जितने कार्बन होंगे उतने हाइड्रोजन, मतलब कह सकते हैं अपन कार्बन कार्बन से दुगना हाइड्रोजन हो रहा था पीछे वालों में, लेकिन इसमें दुगने में से दो कम कर दिए जाएंगे, माइनस टू लगाए, कार्बन की संख्या कार्बन से दुगनी हाइड्रोजन की, दुगने में से दो कम कर दो। ये फॉर्मूले जो अभी इथाइन का फार्मूला बना, इथीन का बना और मीथेन का बना, ये सब बनाने में सहायक होते हैं। इनसे हम कोई भी फार्मूला बना सकते हैं। तो यहाँ तक अपना कंप्लीट। एक बार फिर से, कार्बन कार्बन से सिंगल बॉन्ड के द्वारा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में जुड़ेंगे, अनसैचुरेटेड में डबल या ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा जुड़ेंगे। सैचुरेटेड जो होते हैं वो कम क्रियाशील होते हैं, अनसैचुरेटेड अधिक क्रियाशील होता है। फर्स्ट मेंबर इनका सैचुरेटेड का मीथेन होता है, इनका फर्स्ट मेंबर इथाइन और इथीन होता है। और फॉर्मूले तो दोनों में कंप्लीट कर ही लिए हमने। चलिए अब बात करते हैं हम 28 वाले क्वेश्चन की। 28 वाला क्वेश्चन क्या है? 28 वाला क्वेश्चन भी है डिफरेंस वाला ही, साबुन और अपमार्जक में अंतर। चलिए साबुन को भी कंप्लीट करते हैं। इसमें मैंने पाँच पाँच पॉइंट दे दिए हैं।
अपमार्जक में चार पॉइंट ही लिखे हुए हैं, साबुन में पांच लिख दिए हैं। चलो मैं बता देता हूँ आपको, क्लियर हो जाएगा कंप्लीट। तो फर्स्ट पॉइंट अपन पढ़ेंगे साबुन के बारे में। तो साबुन जो होते हैं ना, वो उच्च अणुभार वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं। क्या होते हैं? सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं। सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल के। अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो अपमार्जक होते हैं वो लंबी श्रृंखला वाले सल्फोनिक एवं सोडियम लवण होते हैं। क्लियर? सोडियम एवं पोटेशियम लवण होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, जो साबुन होते हैं वो ठोस रूप में दिखाई देते हैं। आपने साबुन देखे होंगे, घर में यूज किए होंगे, वो ठोस होता है। लेकिन अगर अपमार्जक या डिटर्जेंट निरमा की बात की जाए तो ये पाउडर के रूप में होता है। कैसा होता है? पाउडर के रूप में। नेक्स्ट पॉइंट है, इस, इसमें कम आर्द्रता गुण पाया जाता है, यानी ये नमी जो साबुन होता है उसमें नमी बहुत कम बैठती है, जल्दी नहीं नमी पकड़ता। लेकिन अगर इसकी बात की जाए डिटर्जेंट की, निरमा की, तो ये बहुत जल्दी नमी पकड़ लेता है, खासकर बरसात के मौसम में बहुत जल्दी नमी बैठ जाती है, इसमें गीला हो जाता है। चौथा पॉइंट है साबुन का, कठोर जल के साथ अच्छी धुलाई नहीं देती है। तो अपमार्जक क्या है? अच्छी धुलाई देती है, बस ये इसका पॉइंट हो गया। साबुन की अगर बात की जाए तो इसकी अधिकता अगर नालियों में बहा दी जाती है तो ये कोई भी प्रकार का प्रदूषण नहीं फैलाते हैं। अर्थात कह सकते हैं ये जो पदार्थ होते हैं वो जैव निम्नीकरणीय होते हैं। जैव निम्नीकरणीय यानी आसानी से अपघटित हो जाते हैं। लेकिन वहीं अगर बात की जाए अपमार्जक डिटर्जेंट या निरमा की, तो इनकी अगर अधिक मात्रा नदी में बहा दी जाएगी तो ये प्रदूषण फैलाएंगे। प्रदूषण फैलाएंगी मतलब ये अपघटित नहीं हुई, ख़त्म नहीं हुई, ख़त्म नहीं होंगी तो जैव निम्नकरणीय नहीं होगा, अजैव निम्नकरणीय होगा। इस तरह से हमारा अंतर भी ये कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं अपन, अपररूपिता। अपररूप अपनी भाषा में कह सकते हैं बहरूपिया। देखा होगा गांव में कहते हैं ये दो चार तरह से भेष में रहता है, बहरूपिया है, तो बहुत सारे रूप में रहता है। इसी तरह से इसमें भी ये तत्व का कि जब कोई तत्व प्रकृति में एक से अधिक रूपों में पाया जाता है, प्रकृति में कोई तत्व एक से अधिक रूप में पाया जा रहा है तो वो अपर रूप कहला रहा है, उसका गुण क्या है? अपर रूप। ठीक है, कोई तत्व एक से अधिक रूप में पाया जा रहा है उसे अपर रूप कहते हैं और इस गुण को अपर रूपता कहते हैं। उस दौरान क्या होता है, उसके भौतिक गुण तो समान होते हैं, सॉरी भौतिक गुण क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन रासायनिक गुण होते हैं वो समान होते हैं। क्लियर। प्रकृति में कोई भी तत्व अगर एक से अधिक संख्या में पाया जाता है, एक से अधिक रूप में पाया जाता है, बहुत सारे रूपों में पाया जाएगा, तो वो अपर रूप कहलाएगा और उसका गुण अपर रूपता कहलाएगा। यहीं अगर बात की जाए कार्बन के दो अपर रूपों की, तो हीरा तथा ग्रेफाइट होती है ना, वो इसके अपर रूप हैं। कार्बन हीरा तथा ग्रेफाइट के रूप में भी मिल जाता है। इस तरह से ये अपना क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब बात करते हैं थर्टी नंबर के क्वेश्चन की। तो प्रथम चार हाइड्रोकार्बनों के नाम, सूत्र एवं संरचना सूत्र लिखना है। तो प्रथम चार हाइड्रोकार्बन क्या है, इसमें हमने एल्केन के ले लिए हैं, मीथेन, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। इनके फॉर्मूले दिए हैं C H four, C two H six, C three H, C four H ten. तो ये मैंने अभी लिया था, अगर ये मैंने सूत्र बनाए हैं तो मैंने आपको बताया था सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में जो लास्ट वाला पॉइंट था फाइव वाला, उसमें बताया था कि इनका सामान्य सूत्र ये होता है। तो उसी सामान्य सूत्र से C N H two N plus two, C N H two N plus two से ही ये फॉर्मूले बने हुए हैं, इनके सूत्र बने हुए हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं कार्बन एक है, हाइड्रोजन चार हैं, इसमें कार्बन दो है, हाइड्रोजन छः है, यानी कार्बन का दुगना और दुगने में दो जोड़ दिए तो छः हो गए। ऐसे ही इसी तरह देख लो, तीन का दुगना छः, छः में दो आठ, चार, चार का दुगना आठ, आठ में दो दस। इस तरह से ये फॉर्मूले बने थे। क्लियर। यहाँ पर मैंने इनकी संरचना सूत्र नहीं बनाया है, आप संरचना सूत्र भी कंप्लीट कर लेना, इसमें पीडीएफ में मैंने कंप्लीट नहीं कर पाया है। यहाँ मैंने इसके नाम और सूत्र दे दिए हैं सिर्फ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसके औद्योगिक अनुप्रयोग बताना है, यानी हाइड्रोजनेशन प्रोसेस क्या होती है। हाइड्रोजनेशन प्रोसेस के बारे में अगर बात की जाए तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन या अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में एक हाइड्रोजन जोड़ दिया जाता है, एक हाइड्रोजन जोड़ दिया जाता है तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन या संतृप्त हाइड्रोकार्बन बन जाता है, जिसे ही हम कहते हैं हाइड्रोजनेशन प्रोसेस। ओके, एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में एक हाइड्रोजन प्लस कर दिया, प्लस कर दिया तो वो सैचुरेटेड बन गया, और सैचुरेटेड बन गया तो वो हाइड्रोजनीकरण प्रोसेस कहलाएगी। जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पर सी टू एच टू क्या है, इथेन, इसमें H plus H sorry hydrogen जोड़ा, हाइड्रोजन एच टू जोड़ दिया। जोड़ने के बाद क्या हुआ, वो सी टू एच सिक्स में चेंज हो गया, यानी संतृप्त इथेन बन गया, एथेन बन गया। यानी अनसैचुरेटेड में जब प्लस किया हाइड्रोजन तो सैचुरेटेड बन गया। यही हाइड्रोजनेशन प्रोसेस है। अगर औद्योगिक अनुप्रयोग की बात की जाए, यूजेज देखे जाए इसके इंडस्ट्रियल, तो इसका उपयोग वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में किया जाता है। औद्योगिक अनुप्रयोग की बात हो गई कंप्लीट। इसका उपयोग वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में किया जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन कंप्लीट करते हैं। साबुन सफाई की क्रियाविधि समझाइए। सबसे पहले हमें साबुन के बारे में ये पता होना चाहिए साबुन होते क्या हैं। लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं। क्लियर। इनके दो सिरे होते हैं और दोनों ही सिरे अलग-अलग होते हैं। एक सिरा जलरागी होता है, एक सिरा जल विरागी होता है। देख लीजिए आप, इसमें बताया जा रहा है कि जब साबुन जल की सतह पर होता है, साबुन कहाँ होगा, जल की सतह पर, तो इसके अणु इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि इनका जो आयनिक सिरा होता है वो जल के अंदर पहुंच जाता है और दूसरा जो पूंछ वाला है वो बाहर आ जाता है। अब दोनों की एक ऐसी व्यवस्था बन जाती है और एक ऐसा खिंचाव होता है इनमें कि गुच्छे जैसा दिखाई दे रहा है हमको, दोनों में खिंचाव होता है, एक दूसरे को खींचते हैं और खींचते समय क्या होता है, जो संरचना बनती है उसे मिसेल कहा जाता है। और इसी प्रकार से खिंचाव होते होते ये उस धब्बे को क्या कर लेता है, निकाल देता है और कपड़े आसानी से साफ हो जाते हैं। क्लियर। चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोबेराइनर के त्रिक नियम से आप क्या समझते हैं, इसकी सीमाएं भी लिखिए। यानी हमारा फोर नंबर के जितने भी क्वेश्चन थे वो भी कंप्लीट हो गए। अब फाइव नंबर के सॉरी फाइव चैप्टर में ओनली दो नंबर के क्वेश्चन हमें पढ़ने को मिलेंगे। इसमें हम सिर्फ दो नंबर के क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। जैसा कि हम देख पा रहे हैं इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन एक साथ दिए हुए हैं, डोबेराइनर का त्रिक नियम और इसकी सीमा। तो इनमें से एक ही आ सकता है, मतलब दोनों एक साथ नहीं आएंगे, अलग अलग आएंगे। लिख दिए भले ही मैंने साथ साथ हैं लेकिन अलग अलग आएंगे। तो चलो क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं, रिवाइज करते हैं। तो डोबेराइनर का त्रिक नियम क्या कहता है कि उन्होंने जब बढ़ते हुए परमाणु के अनुसार क्रम में सजाया तत्वों को, वो जब सजा रहे थे तत्वों को तो बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के रूप में सजाया, बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के अनुसार जब सजाया तो उन्हें तीन समूह के तत्व प्राप्त हुए। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि त्रिक के मध्य तत्व का जो परमाणु भार होता है, मध्य तत्व यानी ये सोडियम दिखा दिया यहाँ पर, ये तीन दिए, इसका मध्य तत्व, इसका जो परमाणु भार होगा सोडियम का, वो अन्य दो तत्वों के परमाणु भार के माध्य के बराबर होगा। जैसा कि हमें लिथियम और पोटेशियम का माध्य निकालें तो वो सोडियम के बराबर यानी 23 के बराबर निकलेगा। दूसरे बात हम शब्दों में कह सकते हैं इसे। क्लियर।
अगर सीमाएँ देखना है तो सीमा के बारे में हम पढ़ेंगे कि उस समय तक जितने भी तत्व ज्ञात थे उसमें सिर्फ ये त्रिक ही बना पाए। और दूसरा पॉइंट अगर बात करते हैं हम दूसरे पॉइंट की, तो आगे ऐसे तत्व भी प्राप्त हुए जो त्रिक के अनुसार सही नहीं थे, इसीलिए उनकी जो वर्गीकरण की पद्धति थी वो एक्सप्लेन करना चाहते थे, रखना चाहते थे एलिमेंट्स को, वो नहीं रख पाए और ये वो असफल रहे इसमें। इसी तरह से उनकी कहानी वहीं तक रही। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन है, मेंडलीव की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में अंतर लिखिए। मेंडलीव की आवर्त सारणी क्या है और आधुनिक आवर्त सारणी क्या है। तो यहाँ पर मैंने पाँच पाँच पॉइंट लिख दिए हैं, लेकिन इतने नहीं आएंगे, कम आएंगे। चलिएगा कंप्लीट करते हैं। मेंडलीव की जो आवर्त सारणी थी वो हमें पता होना चाहिए कि परमाणु द्रव्यमान पर आधारित थी, और जो आधुनिक आवर्त सारणी है वो बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के क्रम पर आधारित। ये पॉइंट याद रखना है हमेशा। अगर हम बात करें मेंडलीव की आवर्त सारणी की, तो इसमें समूह यानी इस तरह से लाइन खींची है वो समूह थे, उनकी संख्या आठ है, आठ थी उसमें। और इस तरह से जो संख्या थी उसे आवर्त कहा जाता है, उनकी थी छः। क्लियर? जो समूह थे, वर्ग थे, वो आठ थे और छः आवर्त थे मेंडलीव की आवर्त सारणी में। अगर आधुनिक आवर्त सारणी में देखा जाए इस, इस समय तो अठारह समूह और सात आवर्त देखने को मिलेंगे। तीसरा पॉइंट अगर देखा जाए तो अक्रिय गैसों का कोई स्थान नहीं था उनकी टेबल में। इस समय अगर उनकी टेबल में देखा जाए तो अक्रिय गैसों को एक अलग से स्थान दिया गया है, जिसे हम जीरो ग्रुप भी कहते हैं, अठारहवां समूह कह सकते हैं उसे। अठारहवें समूह में अक्रिय गैसों को रख दिया गया। लास्ट वाला पॉइंट है कि समस्थानिकों का कोई उचित स्थान नहीं था इनमें, मेंडलीव की आवर्त सारणी में, लेकिन इनमें समस्थानिकों का उचित स्थान दिया गया है आधुनिक आवर्त सारणी। तो ध्यान रहे, तीन पॉइंट कंप्लीट कर लेना, तो नंबर का है हो जाएगा अपना। ये बहुत ज़रूरी है कि इनकी आवर्त सारणी किसके आधार पर आधारित थी, इस बात का ध्यान रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम कंप्लीट करते हैं अपना।
आधुनिक आवर्त नियम, तो आधुनिक आवर्त नियम की अगर बात करें किसने दिया था? हेनरी मोस्ले ने। क्लियर। इन्होंने क्या कहा था कि जो तत्व के भौतिक और रासायनिक गुण होते हैं वो उनकी परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। ओके, और उन्होंने आधुनिक जो आवर्त सारणी में क्या किया था, इसी नियम के अनुसार सभी तत्वों को सजाया, इसी नियम के अनुसार बढ़ते हुए परमाणु संख्या के क्रम। और आज हम उन्हीं की सारणी को पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्कृष्ट गैसों को अलग समूह में क्यों रखा गया है? उत्कृष्ट गैस, अक्रिय गैस, ये सभी अठारहवें समूह की बात कर रहे हैं हम। तो इनको अलग समूह में क्यों रखा गया है? तो सबसे पहले तो हमें ये पता है कि ये कैसे होती हैं, वो रासायनिक रूप से अक्रिय होती हैं। दूसरी बात की जाए तो इनके जो बाह्यतम कोश होते हैं वो पूरी तरह से भरे होते हैं, यानी इसका अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाला जाए किसी भी तत्व का इनमें से लेकर के, तो उनके बाहरी कक्ष में कोई भी इलेक्ट्रॉन शेष नहीं बचता है। अब जब पूरी तरह से भरे हुए हैं, संपूर्ण हैं, तो उन्हें किसकी ज़रूरत? किसी की नहीं। इसीलिए इनको उत्कृष्ट गैस कहा जाता है और अलग समूह में रख दिया गया है। अर्थात कह सकते हैं इनके गुणों में समानता पाई जाती है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आधुनिक आवर्त सारणी द्वारा किस प्रकार से मेंडलीफ की आवर्त सारणी की विसंगतियों को दूर किया गया? जो आधुनिक आवर्त सारणी थी उसके अनुसार मेंडलीफ की आवर्त सारणी की विसंगतियों को कैसे दूर किया गया, यानी आधुनिक आवर्त सारणी ने ऐसा क्या किया कि जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कमियां थीं उनको भर दिया गया, कंप्लीट कर दिया गया। तो पहला पॉइंट तो यही था कि परमाणु द्रव्यमान के आधार पर, परमाणु द्रव्यमान पर जो आधारित थी मेंडलीफ की आवर्त सारणी वो सही से याद नहीं होती थी, समझ में नहीं आती थी। तो उनको क्या किया, सरल बनाया और बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के रूप में रख दिया। कैसे रखा? बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के क्रम में सजा दिया। एक सरलता हो गई। दूसरा, हाइड्रोजन के बारे में बात की जाए तो हाइड्रोजन का प्रथम समूह में संगत स्थान दे दिया। क्यों? क्योंकि जो हाइड्रोजन होता है वो विद्युत धनात्मक होने के साथ साथ क्षार धातुओं से समानता रखता है। नेक्स्ट, जो अक्रिय गैसें थीं, कम क्रियाशील गैसें थीं, उनका मेंडलीफ की आवर्त सारणी में स्थान नहीं था, लेकिन इन्होंने अठारहवें समूह में उनको जगह दी कि आप अगर किसी से क्रिया नहीं कर रहे हो, आपके परमाणु, आपके जो कक्ष हैं पूरी तरह से भरे हुए हैं, तो आपको ये जगह दी जाती है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना लास्ट, यहीं पर आपका आज स्टॉप होगा, यानी फाइव तक के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो सभी का निचोड़ मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दिया है। लास्ट वाला क्वेश्चन है अपना, परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर क्या होता है? तो किसी तत्व का परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर उसके नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है। क्लियर, प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है, इसे जेड से दर्शाते हैं। अगर परमाणु की संरचना आपने देखी हो तो उसमें आपको न्यूट्रॉन और प्रोटॉन उसके नाभिक में दिखाई देते हैं, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हुए दिखाई देते हैं। तो उस नाभिक में जो उपस्थित इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होगी वो परमाणु क्रमांक कहलाएगा। क्लियर, इसे दर्शाया जाता है जेड से। इसी तरह से अगर परमाणु भार या द्रव्यमान की बात की जाए, ये दोनों क्वेश्चन मैंने एक ही में दे दिए लेकिन अलग अलग आएंगे, ध्यान रखना। तो परमाणु भार क्या होता है? तो उस नाभिक में क्या क्या उपस्थित था? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। तो परमाणु भार को दे दो कि जो नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उन दोनों की संख्या के बराबर होता है इसका। ओके, परमाणु भार क्या होता है? दोनों की संख्या के बराबर। क्लियर, एम से दर्शाया जाता है, या कह सकते हैं इस प्रोटॉन का दुगना। कंप्लीट।
तो स्टूडेंट, हम फर्स्ट से फाइव तक के प्रत्येक क्वेश्चन का रिवीजन कर चुके। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, अच्छा लगा हो, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए और बताइए कि हमें वीडियो कैसा लगा। और हम आपको जो बायोलॉजी और फिजिक्स पोर्शन का वीडियो भी बहुत जल्दी प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन आपने अभी, अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर नई वीडियो आएगी तो आप तक सबसे पहले तभी पहुंचेगी जब आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लिया जाएगा। तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आप तक बहुत जल्दी हमारी वीडियो पहुंच जाएगी। तो स्टूडेंट, अब नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। जय हिंद।